प्रिवेश प्रॉलम था हमारा 8.5 उसमें हमने तीन रिक्वाइर्मेंट कर लिए थे आज हम इसकी देखते हैं चौथी रिक्वाइर्मेंट फॉर्थ रिक्वाइर्मेंट और यह चैप्टर है रेश्यू अनलेसिस के सिस्ले हम कर रहे हैं यह चैप्टर एट है यह तो इसके अंदर जो फूत requirement है वो है stock turnover in days stock turnover in days इसमें यह मौलुम करना है हमें कि जो stock turnover है यह stock में changes आ रही है वो साल भर में एक changes कितने दिन में आ रही है इसका formula है 365 divided by stock turnover तो यहाँ पर 365 साल के जो 365 days दिलीजे stock turnover seven times you have already calculated इसको divide कर दें तो 52 days जो है आपका stock turnover के days आ जाएंगे 52 days का मतलब है कि तक्रीबन जो है वो seven week यह एक stock में changes आती है वो seven week में आ जाती है उसके बाद अगली requirement है हमारे पास total aster turnover यह तोटल aster turnover मौलुम कीजिए इसके लिए आप cost of formula क्या है cost of the sold and divided by total assets तो यहां पर cost of the sold आप आप गिवन है total assets जो है आपके पास 16,92,000 के हैं cost of the sold को आप total assets डिवाइड कर देंगे तो आपका असर आ जाएगा 1.82 times इसका मदलब यह है total assets turnover का मदलब यह है कि आपने जो total assets है कारोबार के उनको कितना efficiently और effectively इस्तमाल किया है तो हमने उनको 8.2 times इसके बाद फिर हम देखते हैं fixed assets turnover भी देख लेते हम इसका formula क्या है cost of goods sold and divided by fixed assets cost of goods sold आपके पास क्या है 30,80,000 और fixed assets है आपके पास 7,20,000 इसको आप डिवाइड कर देंगे तो आपका answer आजाएगा 4.28 times इसके बाद के जो fixed assets हैं उनको आपने 4.28 times यानि almost 4 times efficiently आपने यूज किया है उनको उसके बाद इसकी 7th requirement है current assets turnover current assets turnover का formula है आपका cost of goods sold upon current assets cost of goods sold हम आपका 3,80,000 है current assets जो है वो 9,72,000 के हैं इसको डिवाइड कर देंगे तो आपका answer आजाएगा 3.17 times इसके बाद के आपने अपने जो current assets हैं वो almost more than 3 times efficiently या effectively आपने इस्तेमाल किया हैं उसके बाद इसकी last requirement है working capital turnover working capital turnover का formula है cost of goods sold upon working capital cost of goods sold आपके पाद 3,80,000 है और cost of working capital जो है वो आपके पास 6,48,000 है इसको आप divide कर देंगे cost of goods sold को working capital से तो आपका answer आएगा 4.75 times it's been that के आपने अपना working capital जो है वो almost more than 4 times यानि almost 5 times जो है वो आपने effectively उनको उसको use किया है तो यह question number 8.5 में यह art requirement थी जो के हमने इसको देखा अच्छे तरीके से इसमें जो main चीज है वो यह है कि आपने formula को अच्छे तरीके से याद रखना है पहली चीज तो formula आपको याद होने चाहिए और दूसरी चीज जो है आपको selection of data आना चाहिए किया क्या चीज है हमने data में से उठा नहीं है कौन कौन से हमारे current assets है कौन कौन से हमारे fixed assets है कौन कौन से हमारे expenses है तो यह आपको यह महारा जो है यह practice आएगी तो जो जोटनी आप practice करेंगे उतनी आप इस बारे में जो है familiar हो जाएंगे तो यह था इंशाला अगली class के थांक यू